क्या पाकिस्तानी एक्ट्रेस हानिया आमिर भारत की बहू बनेंगी या सवाल इस वक्त बादशा के सभी फैंस पूछ रहे हैं। तो कभी लंदन में। दोनों को कई बार साथ में देखा जा चुका है पर हाल ही में जो वीडियो सामने आए उसमें फैंस को कंफ्यूज कर दिया। जब कॉंसर्ट के दौरान बादशा ने हानिया के आगे सिर जुकाया और फिर उन्हें गले लगाते देखे गए। हानिया अमिर और बादशा पहले भी साथ में तस्वीर शेयर कर चुके हैं डेटिंग की खबरों पर दोनों में से किसी का कोई भी रियक्शन नहीं आया। खैर दोनों की नेटवर्च की बात करें तो हानिया अमिर पाकिस्तान की टॉप एक्ट्रिस हैं जो एक शो के लिए लाखो रुपए चार्ज करती हैं। पाकिस्तानी ड्रामा के अलावा शोशल मीडिया फिर भी तगड़ी कमाई करती हैं। उनके इंस्ट्रग्राम पर 16.4 मिलियन फॉल्वर्ज हैं वही मैगजीन शूट, एड शूट और ब्रान एंड्रॉट्समेंट के जरिये भी खुब पैसा चापती हैं। हाली मैं आई एक रिपोर्ट में खुलासा हुआ था कि एक्ट्रस ने अपनी फीज पढ़ाई हैं। अब वो एक एपिसोड के लिए 3 से 4 लाख रुपे चार्ज करती हैं। वही 27 साल के एक्ट्रस के कुल संपत्ती 5 मिलियन डॉलर की बताई जाती है। तो चलिए अब मशूर रैपर बादशा के नेटवर्ट की बात करते हैं। मशूर रैपर बादशा ने अपनी रैपिंग से लोगों के दिलों में खास जगे बनाई है। वो म्यूजिक इंडूस्ट्री का जाना माना नाम है जो एक लाइफ शो के लिए 1 करोर रुपे का चा बादशा से कोई मुकाबला ने रैपर एक लाइफ शो से करोड़ों चाप लेते हैं। हालाकि ऐसा कहा जा रहा है कि दोनों अच्छे दोस्त हैं। लेकिन लेकिन वीडियो के बाद यह दोस्ती से ज्यादा लग रहा है। इस वक्त बादशा दुनिया भर में लाइफ कॉंस पाकिस्तानी एक्ट्रस ने फोटो बें स्टोरी पर पोस्ट की थी। जहां वह उनसे गले मिलते नजर आ रही है। जो देख फैंस भी बेहद एक्साइट हो गए थे और अब इनके अफियर की भी अचकले लगाई जा रही है। तो यह था कुल नेटवर्थ रापर बादश झाल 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 झाल